नमस्कार, स्वागत है आप सभी का b wealthy के इस नए वीडियो में। आपको तो मैं हमेशा बताती रहती हूँ कि term plan चुनते वक्त आपको किन बातों का ख्याल रखना है, लेकिन जब कुछ दिनों पहले मेरे पति ने मेरे सर पे ये जिम्मेदारी डाली कि मैं उनके लिए एक term plan चुनूं, तो मेरे दिमाग में कई सवाल आए और फिर मैंने कैसे चुना उनके लिए एक बेहतरीन term plan. आज के वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगी, term plan का नाम भी बताऊंगी जो मैंने अपने पतिदेव के लिए चुना है। लेकिन सबसे पहले अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले वो कर लीजिए, फिर मैं आपको आगे की कहानी बताती हूँ। ओके, तो उन्होंने कहा कि भाई तुम मेरे लिए term plan देख लो। तो मैंने कहा ठीक है मैं देखती हूँ, लेकिन आप बताएं कि आपको क्या चाहिए आपके term plan में। तो उन्होंने मुझे अपनी लिस्ट पकड़ा दी कि उनको इतना कवर चाहिए, तीस साल के लिए चाहिए और उनको कोई राइडर साथ में नहीं चाहिए। मैंने कहा ओके, ये तो आपकी बेसिक रिक्वायरमेंट है, इसके अलावा क्या एक्सपेक्टेशन है? बोला देखो तुम मेरी बीवी हो, मैं नहीं चाहता कि मेरे बाद तुम्हें बहुत ज़्यादा भाग दौड़ करनी पड़े उस क्लेम को लेने के लिए, तो ऐसी कंपनी देखना जिसमें जो एटलीस्ट पच्चीस तीस साल तक बाजार में रहे, ताकि ये लंबा कमिटमेंट है ना, तीस साल तक के लिए आप देख रहे हैं, तो वो कंपनी का बाजार में होना ज़रूरी है, वो आपको पीस ऑफ माइंड देगा। तो ऐसा ना हो कि हम कोई भी प्लान ले लें और उसके बाद ये सर दर्द भी लगा रहे कि क्या ले लिया पता नहीं कंपनी रहेगी नहीं रहेगी, तो ये नहीं चाहिए। साथ ही ये भी देख लेना कि जो कंपनी का क्लेम देने का जो ट्रैक रिकॉर्ड है, जिसको तुम सी एस आर कहती हो, वो होना चाहिए ठीक ठाक। मैंने कहा ओके। तो उन्होंने इतनी बातें कही, मैंने साथ में अपनी तरफ से क्या ऐड किया उसमें, मैंने ऐड ये कर लिया कि पीस ऑफ माइंड चाहिए, लेकिन इसके लिए मैं बहुत ज़्यादा प्रीमियम नहीं दूंगी। ऐसा नहीं करूंगी कि बस गई और सबसे महंगा वाला जो term plan है वो उठाया और चलो ठीक है कर लिया काम। फिर मैंने अपना काम शुरू किया। चौबीस कंपनियां हैं, एक कंपनी का प्लान लेना है, तो मैंने सबसे पहले सी एस आर यानी claim settlement ratio के हिसाब से कंपनियां छांटने का प्लान बनाया। पचानवे परसेंट से ऊपर की कंपनियां चाहिए, ठीक है। तो पता है कितनी कंपनियां निकली? बीस कंपनियां। अब बीस में से एक कंपनी चुनना सर दर्द। अब मुझे समझ में आया कि आप लोग को इतनी उलझन क्यों होती है एक term plan चुनने में। खैर, तो मैंने क्या किया भाई कि ऊपर की जो टॉप पांच कंपनियां हैं उसकी एक लिस्ट बना के साइड कर ली, और जो बाकी बची हुई कंपनियां थी उनमें से दो नाम निकाला। वो दो नाम किस बेसिस पे निकाला? क्योंकि मैं उनसे फेमिलियर हूँ, उस ब्रांड को मैं जानती हूँ, इसलिए। तो मेरे पास अब सात कंपनियों की लिस्ट हो गई। उन सात कंपनियों के नाम और उनके प्रोडक्ट के नाम मैं आपको दिखा रही हूँ, लेकिन बता भी देती हूँ साथ में ही। Tata A I A life insurance का जो प्लान था Maharaksha supreme, H D F C life insurance का click to protect, max life insurance का प्लान है smart term plan, I C I C I Pru life insurance का जो प्लान है वो I protect smart, L I C का है tech term, Aegon life insurance का आई टर्म, और इसके अलावा S B I life insurance का जो प्लान है वो है ई शील्ड।
तो मेरे पास ये सात कंपनियाँ आ गई, उनके प्रोडक्ट के नाम भी आ गए, उनका सीएसआर डेटा भी आ गया। प्रीमियम का जो रेंज निकला वो निकला उनचालीस हजार से चौंसठ हजार के बीच में। तो अब मुझे इन सात कंपनियों में से एक अपने लिए चुननी थी, अपने पतिदेव के लिए। तो अब एक एक करके देखना पड़ेगा भैया किसकी क्या स्ट्रेंथ है। एसबीआई life insurance में का जो प्रोडक्ट है ई शील्ड, इसमें कंपनी का जो सीएसआर है वो है 95.03% का, और जो प्रीमियम चार्ज कर रहे हैं वो है पचपन हजार से ज़्यादा। तो मुझे ये लगा कि ब्रांड अच्छा है, हालाँकि इसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन जैसा सीएसआर है उसकी तुलना में जो ये प्रीमियम चार्ज कर रहे हैं वो थोड़ा ज़्यादा चार्ज कर रहे हैं। तो मैंने इस ब्रांड को साइड में कर दिया। फिर मैं आई lic के ऊपर। lic का तो खैर ब्रांड पे भरोसा होने में कोई शक ही, कोई दूसरी राय लेने की ज़रूरत ही नहीं है, बहुत ही जाना माना पुराना ब्रांड है। उसका सीएसआर भी अच्छा है, 97 पॉइंट से थोड़ा ऊपर ही है, 97% से, लेकिन जो प्रीमियम था वो साठ हजार छप्पन रुपये। साइड हो जाओ थोड़ा, ठीक है। इसके बाद मैंने देखा टाटा एआईए और HDFC life, दोनों ही अच्छे ब्रांड है। मुझे टाटा ब्रांड पे खासकर बहुत भरोसा है, टाटा ग्रुप पे। और HDFC again it's a big bank, private bank, उसका बैकअप अगर हो तो दोनों ही ब्रांड बहुत अच्छे हैं। लेकिन अगेन 63,000, 64,000 प्रीमियम नहीं, वो थोड़ा मेरे बजट के बाहर जा रहा है, तो मैंने उसको साइड कर दिया। देखिए, मैंने ना टाटा एआईए और HDFC सिर्फ इसलिए साइड कर दिया क्योंकि उसका प्रीमियम मेरे बजट के बाहर था, सिंपल, और कोई इसके पीछे लॉजिक नहीं लगाया है मैंने। अब मेरे पास तीन कंपनियाँ बची, एगॉन लाइफ, आईसीआईसीआई प्रू और मैक्स लाइफ, ठीक है। अब उनमें से मुझे एक चुनना है, तो पतिदेव की जो वो बात अब यहाँ पे लागू होगी, उसका चुनने का वक्त आ गया कि ऐसी कंपनी चुनना जो लंबे वक्त में बाजार में बने रहे। अब कैसे चुना जाएगा ये, ठीक है। तो अब यहाँ पे कोई डेटा वगैरह भी काम नहीं आता, तो आपको ये देखना होता है कि भाई मैं कितना फेमिलियर हूँ किसी ब्रांड के साथ या फिर मैं कितना कंफर्टेबल हूँ किसी कंपनी के साथ। तो मैंने क्या देखा, मैंने देखा कि सवाल किया कि जब एक इंश्योरेंस कंपनी में दो पार्टनर होते हैं, एक इंडियन और एक फॉरेन पार्टनर, अगर फॉरेन पार्टनर निकल जाए तो क्या इंडियन कंपनी एक अच्छा खुद या तो संभाल सकती है उस काम को, या फिर आ, वो किसी अच्छे ब्रांड को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सकती है। यहाँ पर एगॉन life insurance का मैंने देखा, उनके जो अभी पार्टनर है वो है टाइम्स ग्रुप, ये है मीडिया कंपनी, एक इंश्योरेंस कंपनी और एक मीडिया कंपनी।
मेरे हिसाब से ये मेरे लिए प्लस पॉइंट नहीं था, तो मैंने इस बेसिस पे एगॉन को फिलहाल के लिए साइड कर दिया। मैक्स की तरफ आते हैं। max life insurance के पहले पार्टनर थे, इसका नाम था मैक्स न्यूयॉर्क लाइफ, वो यूएस की कंपनी थी न्यूयॉर्क लाइफ, वो निकल गई। उसके बाद एक जापानी कंपनी, इसका नाम है मित्सुई सुमितोमो, ये कंपनी के साथ इनका जॉइंट वेंचर हुआ। अब मेरे एक दोस्त हैं जो इंश्योरेंस सेक्टर में बहुत दिनों से काम कर रहे हैं, उन्होंने कहा कि उन्होंने मुझे बताया था कि ये जो जापानी कंपनी है ये भी अब निकलने की सोच रही है, चाह रही है। और कुछ दिनों पहले ही इनफैक्ट एक्सिस बैंक ने मैक्स लाइफ में स्टेक भी लिया है, इन्वेस्ट किया है। तो इतनी जल्दी जल्दी पार्टनर बदलते हैं, मैं उससे कंफर्टेबल नहीं हूँ। और जो ये इनके प्रमोटर हैं मैक्स के, अनिलजीत सिंह, उनका एक रेपुटेशन है कि वो ब्रांड बनाते हैं, बेचते हैं और निकल जाते हैं। तो मुझे वैसी कंपनी के साथ भी नहीं जाना था। तो अब बचा ICICI prudential life insurance. तो ये 2001 से कंपनी ऑपरेशनल है और तब से ये हमेशा टॉप तीन या चार प्लेयर में रही है। तो जब मेरा सीएसआर के को लेकर हम कंफर्टेबल हैं, प्रीमियम को लेकर हम कंफर्टेबल हैं, तो फिर हम ऐसी कंपनी क्यों ना चुने जो टॉप मार्केट लीडर वाली कैटेगरी में आती है। तो इसलिए एक पहला जो पॉजिटिव पॉइंट है ये वो ये रहा। दूसरी चीज़, इसके जो प्रमोटर हैं, it's being this company is promoted by ICICI Bank and Prudential Corporation Holding. ICICI Bank के बारे में आप सब जानते हैं, आरबीआई किसी किसी कंपनी के बारे में कहती है कि too big to fail, bank उसी कैटेगरी में, आईसीआईसीआई बैंक उसी कैटेगरी में आता है। प्रूडेंशियल होल्डिंग कॉरपोरेशन एक ब्रिटिश कंपनी है, सौ साल से पुरानी कंपनी है। इनका जो जेवी हुआ था जॉइंट वेंचर, वो 2001 से चल रहा है। तो कंसिस्टेंसी है जो दूसरा पॉजिटिव पॉइंट है। और मुझे इसलिए ऐसा लगता है कि इस कंपनी के फेल होने के चांसेस कम है, ये कंपनी रहेगी अगले 20-30 सालों तक बाजार में। तो इसलिए मैंने जो प्लान चुना फाइनली वो ICICI Pru I protect smart अपने पतिदेव के लिए चुना। हालांकि हमें कोई राइडर चाहिए नहीं था, लेकिन इस प्लान में जो एक प्लस पॉइंट और लगा वो ये कि इसमें प्रीमियम वेवर राइडर, मतलब कि कुछ अगर हो जाता है कोई परमानेंट डिसेबिलिटी वगैरह तो उसमें आपको प्रीमियम नहीं देना पड़ेगा, वो एक राइडर। साथ ही टर्मिनल इलनेस राइडर, ये इसमें ऑलरेडी इसमें इनबिल्ट है, इस पॉलिसी में ही आपको अलग से लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो मुझे जो प्रीमियम था इसका करीब चालीस हज़ार के आसपास का, उसमें मुझे आ, ये भी पीस ऑफ माइंड मिल रहा है कि कंपनी लंबे वक्त तक चल सकती है, साथ ही मुझे दो राइडर भी उसके इनबिल्ट मिल रहे हैं। तो इसलिए मेरे लिए विन विन था कि हाँ ये ठीक है कंपनी, मैं इसी प्लान के साथ आगे जाऊंगी। तो ये थी मेरी जर्नी अपने पतिदेव के लिए एक अच्छा term plan ढूंढने की। मेरे एक दोस्त हैं फाइनेंशियल प्लानर, वो हमेशा ये बात कहते हैं कि इंश्योरेंस जो है ना एक प्रॉमिस है, तो ये देखना बहुत ज़रूरी है कि ये प्रॉमिस कौन दे रहा है, कौन कर रहा है तुमसे।
सिर्फ इसलिए कि वो एक सस्ता प्लान दे रहा है वो सबसे बेहतर है, ये ज़रूरी नहीं है। सिर्फ इसलिए कि एक सबसे महंगा प्लान दे रहा है वो बेहतर है, ये ज़रूरी भी नहीं है। तो थोड़ा सा जो लास्ट पार्ट आता है ना, जहाँ पर आपको तीन चार ऑप्शन समझ में आते हैं कि हाँ ये अच्छे तो हैं लेकिन इनमें बेस्ट कौन सा है, यहाँ थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ती है, थोड़ा सा रिसर्च, थोड़ी सी बातचीत, और आप उस ब्रांड को लेकर कैसा महसूस करते हैं ये थोड़ा चेक करना पड़ता है। बाकी बा-, वो जो फर्स्ट हाफ है वो तो बहुत ही आसान जर्नी है, है ना। तो ये वीडियो कैसा लगा आपको ज़रूर बताइए मुझे, आ, नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के बताएं, फीडबैक दीजिए। अगर अच्छा लगा है वीडियो तो प्लीज़ शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ या फिर रिश्तेदारों के साथ। और ध्यान रखिए कि आप हैं मेरे यानी स्वाति के साथ, और हम सब हैं बहुत ही सावधानी और समझदारी के साथ अमीर बनने के सफ़र पर। आप सबको बहुत सारा प्यार और दुलार। Stay blessed, healthy and be wealthy.